बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल paper hacker में। मैं Suraj raj और आज की वीडियो देखने वाले हैं जो भी छात्र ba 2nd semester में है, ba 2nd semester में है, उनके लिए हम होम साइंस का, होम साइंस का एक जिसे हम गृह विज्ञान बोला जाता है, गृह विज्ञान बोला जाता है, उसके लिए हम MCQ क्वेश्चन लेके आए हैं, बहुविकल्पी क्वेश्चन लेके आए हैं जो 2022-23 के एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जिनके छात्रों के MCQ क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उन सभी छात्रों से कहना चाहूँगा कि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और दोस्तों को शेयर कर दीजिए। जी हाँ, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम वो क्वेश्चन बताएंगे जो आपके पेपर में आने वाले हैं। और यदि आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं, इन MCQ की पीडीएफ को आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारी एक वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, paper hacker dot in. उस वेबसाइट पर जाकर आप साधारण पूर्वक उनको डाउनलोड कर पाएंगे। आशा करता हूं आपको ये वीडियोस की जानकारी आपको बहुत अच्छी लगी होगी, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अब हम स्टार्ट करते हैं MCQ क्वेश्चनों के बारे में, जिसमें हम तीन यूनिट के बारे में पूरा कंपलसरी समझेंगे। जैसे कि पहला हमारा पूछा जाता है वस्त्र उपयोगी रेशे तंतु कौन से होते हैं। जैसे कि पहला पॉइंट यहाँ दे रहा गया है कि वस्त्र का उपयोग में ऐसे कौन से रेशे हैं जो आते हैं, तो आपको इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन बार बार एग्जाम में बनते हैं। तो इस यूनिट से कौन कौन से आपको क्वेश्चन याद करना है मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। हम इस वीडियो को लगभग में 4 से 5 पार्ट में डिवाइड करेंगे। आप डेली की वीडियो जरूर देखिएगा ताकि आपका कोई दिक्कत ना आए। यदि आप इस वीडियो को होम साइंस की वीडियो को एक बेहतरीन तरीके से देखना चाहते हैं तो paper hacker dot in website पर जाकर वहां प्लेलिस्ट का लिंक दे रखा है। वेबसाइट पर जाने के लिए आपको paper hacker dot in search करना होगा या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर लिंक दे रखा है, उस लिंक पर टच करना होगा। यहाँ देखिए, यहाँ वस्त्र उपयोग रेशे की बात करने वाले हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, ध्यान से देखिएगा। पहला क्वेश्चन है डेनियर में मापन की जाती है। तो डेनियर में बेटा रेशे की मापनता की जाती है, मतलब रेशा कितना महन है, महनता, रेशे की महनता, कितना पतला रेशा है उसकी जांच की जाती है। किससे, किसमें की जाती है, वो कहोगे डेनियर। डेनियर में किसकी माप की जाती है, जो रेशा है, मान लीजिए हमारा कपड़े होते हैं वो रेशे से ले होते हैं, रेशे से छोटे छोटे धागे लगे होते हैं उसके अंदर, और उसकी जो महन है, कितना महन धागा है, उसको में जो नापने की जो विधि कहलाएगी, जो नापा जाता है या फिर मापा जाता है, तो वो कहलाएगी बेटा डेनियर। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है और इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा। पहले दूसरा क्वेश्चन आपके सामने है, दूसरा है वस्त्रों का महत्व किसमें होता है। बेटा वस्त्र का महत्व किसमें होगा, देखिए हमारा वस्त्र का मतलब होता है शरीर को आवरण प्रदान करना। हमारा शरीर है और हमारे शरीर को ढक रहा है, एक आवरण दे रहा है, कौन, कपड़ा, वस्त्र, ठीक है। दूसरा पॉइंट दे रखा है व्यक्तित्व का अस्तित्व को आकर्षक बनाना, मतलब कि व्यक्ति को ब्यूटीफुल, सुंदर, सुशील, अच्छा, गुड लुक देना किसका काम होता है? वस्त्र का, कपड़े का काम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बाहर देखो क्या है, बाहर वातावरण से शरीर की रक्षा करना, मतलब बाहर के वातावरण, जो बाहर की गंदगी है, धूल मिट्टी है, उसको रोककर बॉडी की रक्षा करना किसका काम होता है? वस्त्रों का। उपरोक्त सभी क्या है, इसके महत्व होते हैं। भाई हमारे सामने एक नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, देखिए तीसरा क्वेश्चन है कि मानव की द्वितीय मूल अवधारणा जो आवश्यकताएं कौन सी है, मतलब कि द्वितीय मूल अवस्था की बात की गई है। देखो पहली जो मूल अवस्था होती है वो होती है भोजन, मतलब कि हमारा जो मनुष्य होता है या फिर आप हो, सबसे पहले आपको क्या आवश्यकता होती है बताइए, बताइए सबसे आवश्यकता क्या है? पहले आपको भोजन की है, मतलब कि आपको सबसे पहले भोजन की जरूरत होती है कि कुछ मिले या ना मिले, सबसे पहले हमें भोजन मिलना चाहिए, बिना भोजन के बिना हम क्या है, जीवित नहीं रह सकते। वहीं दूसरी मूल अवस्था कौन सी होगी? वस्त्र होंगे। यदि हम जीवित रहने के लिए हमें भोजन की आवश्यकता होती है, वहीं हमें वस्त्र की भी आवश्यकता होती है, हमें वस्त्र की भी आवश्यकता होती है, तो ये भी आप देखेंगे वस्त्र। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है, ध्यान से देखेंगे, यहाँ बोला गया है वस्त्र निर्माण की सबसे छोटी या फिर मूलभूत इकाई कौन सी है? तो आपको रेशा या फिर तंतु है, मतलब कि रेशा और तंतु क्या होता है, दूसरी मूल इकाई है, आप इसको याद रखिएगा, ठीक है। सबसे छोटी इकाई जो होती है आपको मूल इकाई, हमने ऊपर बताया कि जो द्वितीय मूल अवस्था है वस्त्र हो गया, वहीं आपसे पूछा गया है वस्त्र निर्माण में सबसे छोटी मूलभूत इकाई, मूलभूत सबसे छोटी जो इकाई होती है वो धागा होता है, जिसे हम रेशा बोलते हैं या फिर तंतु के नाम से भी जानते हैं, जो हमारे कपड़े छोटे छोटे धागों से बुने होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कौन सा तंतु का प्रयोग नहीं है, तो कौन सा तंतु का प्रयोग अक्सर नहीं किया जाता है, वो नहीं किया जाता है। वो कपास एक तंतु आपने देखा होगा, कपास रेशम से बोलते हैं, और ये क्या है, कपास के जो हमारे कपड़े वगैरह तो बहुत सारी ऊन वगैरह होती है, तो वो आप देखा होगा वो चीज वस्त्र बनते हैं वहां से, ठीक है। रासायनिक और कको, कपोल सॉरी कपोक के का भी प्रयोग किया जाता है वस्त्र के निर्माण में, लेकिन एक आता है स्पिनरेट, इसका इस रेशे का यूज नहीं किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर एक को लॉक करेंगे। एक पुस्तक है जिसके आपको बताना है राइटर कौन है, जैसे कि आपसे बोला गया है textile fibre and their use, तो कहा गया है कि जो इसकी जो पुस्तक है वो किसकी है, तो आप कहोगे वो होती है बेटा थैकरीन की ये पुस्तक है, ठीक है, थैकरीन की पुस्तक है, तो ऑप्शन नंबर सी को हम लोग लॉक करेंगे। एक नया क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, यूनिट नंबर टू में आ चुके हैं और यहाँ बोला गया है, यहाँ एक क्वेश्चन बनते हैं, देखिए कुछ पॉइंट है नंबर टू में देखेंगे, यहाँ तीन पॉइंटों को हम क्लियर करने वाले हैं, तीन पॉइंटों को, ठीक है, बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे। यहाँ कह रहा है प्राकृतिक वनस्पतिक रेशे कौन कौन से होते हैं, तो प्राकृतिक वनस्पतिक रेशों के बारे में हम थोड़ा समझ लेते हैं। जैसे कि कोलकाता का हेम्प किसे कहा जाता है, तो कोलकाते के जो हेम्प कहा जाता है वो जूट को कहा जाता है। किसे कहा जाता है बेटा? जूट को। याद रखिए जूट को क्या कहा जाता है, कोलके कोलकाता है, ठीक है, जिसे हम पश्चिम बंगाल के अंतर्गत रख सकते हैं, तो पश्चिम बंगाल का जो हेम्प कहा जाता है वो कहा जाता है जूट को, ठीक है, कोलकाता का हेम्प जूट को कहा जाता है। वहीं एक नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि तंतु जो गीले होने पर अधिक मजबूत हो जाता है, ऐसा कौन सा तंतु है जो गीले होने पर अधिक मजबूत हो जाता है? तो वो हो जाता है कपास बेटा, ठीक है। उसके बाद में देखिए क्या होता है, क्या बेटा देखो यहाँ कह रहा है तंतु, ऐसा कौन सा रेशा होता है या फिर ऐसा कौन सा तंतु होता है जो गीले होने पर अधिक मजबूत हो जाता है। तो आपने देखा होगा यदि रुई है, रुई कह सकते हैं ना, रुई, अब यदि आप रुई को पानी में भिगे देंगे ना तो उसको तोड़ना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। वही बोला जाता है सूखे पे तो आप तोड़ सकते हैं, उसको खींच के तोड़ सकते हैं। मजबूत, मजबूत अधिक मजबूत कब हो जाता है, जब उसे हम गीला कर लेते हैं। तो कपास को गीला करने पर क्या हो जाता है, बहुत मजबूत हो जाता है या फिर अधिक मजबूत हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा बीज वाला रेशा है, ऐसा कौन सा है जो बीज वाला रेशा है? तो आपको के कपास एक बीज वाला रेशा होता है। कैसा होता है बेटा? बीज वाला रेशा होता है जिसमें बीज निकलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है कि जूट काटते समय पुनः छोटे छोटे रेशों को अलग करने की प्रक्रिया कौन सी कहलाती है? मतलब आप एक सूत काट रहे हैं, मतलब सूत को क्या है, बुनाई कर रहे हैं, तो छोटे छोटे रेशों की जो आवश्यकता होती है या फिर छोटे छोटे रेशों को अलग करने की जो प्रक्रिया होती है वो क्या कहलाती है, धुनाई कहलाती है। उसको क्या किया जाता है, धुनाई। आपने देखा होगा जब हम लोग अपना जो रजाई या फिर गद्दा हम लोग सिलवाने, मतलब कि उसको भरवाने जाते हैं, रुई से भरवाने जाते हैं, कपास से, एनीवे किसी से भी भरवाने जाते हैं, तो मशीन के द्वारा बुथी मतलब कि धुनी जाती है। तो धुनाई जब उसकी होती है तो एक एक उसका जो अंग होता है छोटे छोटे रेशों में क्या हो जाता है, अलग हो जाता है। वही प्रक्रिया होती है, छोटे छोटे रेशों में अलग करने की जो प्रक्रिया कहलाएगी वो धुनाई कहलाएगी, या फिर धुनाई बोल सकते हैं, या धुनना भी बोल सकते हैं उसको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि कपास या फिर सूत, कपास को हम सूत बोल सकते हैं, ठीक है, सूत बोलते हैं। कपास सूत पर यह बोला गया है फफूंदी प्रभाव डालती है। देखिए कपास पर फफूंदी प्रभाव डालती है, तो जब वो गीली अवस्था में होता है, मान लीजिए अब आपका लिहाफ या फिर कोई भी गद्दा है, यदि वो क्या हो जाएगा, यदि वो क्या है पानी में भीग जाएगा और वो काफी दिन तक नहीं सूखेगा तो क्या होगा, उस पर क्या हो जाएगा, फफूंदी जम जाएगी, देख रहे हैं फफूंदी आ जाती है। तो वही यहाँ बोला गया है कपास पर, मतलब जूट या कपास या फिर सूत कह सकते हैं, सूती वस्त्र जो होते हैं उन पर क्या होता है, फफूंदी प्रभाव डालती है। कब डालेगी, जब वह गीली अवस्था में होंगे तब। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बोला गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बोला गया है कि जो लिनन होता है उसकी प्राप्ति किससे होती है? तो बेटा ये तने से होती है। किससे होती है बेटा? तने से होती है, ठीक है। अब यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन एक बोला गया है कि वनस्पतिक रेशे जो होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं? तो वनस्पतिक रेशे दो प्रकार के होते हैं, तो ऑप्शन नंबर हम लोग ए को लॉक करेंगे, ठीक है। उसके बाद में क्या करेंगे, देखिए ध्यान से।
दो गया। चलो, प्राप्त जो वनस्पतिक रेशे जो होते हैं उन कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। वहीं एक नया क्वेश्चन पूछा गया हमसे कि निम्नलिखित में कौन सा प्राकृतिक तंतु है? एक ऐसा प्राकृतिक तंतु कौन सा है? वो है हिम्प। ठीक है, हिम्प क्या है? एक प्राकृतिक रेशा होता है, इसे हिम्प बोला जाता है। और हिम्प क्या है? जो बोला जाता है कपास। और कपास कब कब हिम्प को किस नाम से जाना जाता है? वो कोलकाता में हिम्प, कोलकाता का हिम्प किसे कहा जाता है? कपास को कहा जाता है। तो ये जो हिम्प का जो नाम दिया गया है वो कोलकाता में दिया गया है। किसको? कपास को। कपास को एक दूसरे नाम से क्या जाना जाता है? सूत के नाम से जाना जाता है। चलो, इतना आपको याद हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कपास के जन्मदाता किस देश को माना जाता है? मतलब कपास कहाँ पैदा हुई थी ये बताइए। तो कपास का जो पैदा हुई थी वो भारत के अंदर हुई थी, लेकिन सबसे ज्यादा कहां, मतलब इसको एक हिम्प नाम किसने दिया था? कोलकाता के द्वारा। कोलकाता कहां है? पश्चिम बंगाल में है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है कि सूत, सूत को कपास कहा जाता है। तो सूत है कैसा है? एक सूत क्या होता है? एक सेलुलोज तंतु होता है। सेलुलोज कैसा होता है? सेलुलोज क्या होता है? रेशा होता है कप, कपास। ठीक है, इसको भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा वनस्पति रेशा तंतु है, मतलब वनस्पति रेशा है, आपको बताना है कौन सा वनस्पति रेशा है। तो आपको पता है कपोक जो है एक वनस्पतिक रेशा के नाम से जाना जाता है, कपोक। ठीक है, यदि इसमें आ जाता है कपास तो भी वो वनस्पतिक रेशा कहलाता है, लेकिन बाद बाकी कोई और नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है कि प्राकृतिक रेशों को कितने मुख्य भागों में बांटा गया है? तो प्राकृतिक रेशों को तीन मुख्य भागों में बांटा गया है। कितने? तीन मुख्य भागों में बांटा गया है प्राकृतिक रेशों को। नेक्स्ट एक क्वेश्चन है, यहां कह रहा है किस रेशो, किस रेशे की अणुवक्षीय रचना बल, देखो कह रहा है अरुज बल खाए हुए चपटे फीते, चपटे पीते जो फीते होते हैं, चपटे फीते के समान दिखाई देती है, तो वो होती है कपास। कपास की जब हम अड़ कह सकते हैं जो अणुवक्षीय रचना हम करेंगे उसकी, तो वो कैसे होगी? चपटे फीते की तरह होगी। ठीक है, दिखाई देती है, वो दिखाई देती है कपास की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लास्ट इसका बात करेंगे, टू यूनिट जो बात थी उसके लास्ट क्वेश्चन है जो महत्वपूर्ण है। ऐसी बात नहीं मैं एक बुक से, मैंने कई बुकों से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को छांट कर आपको दिया है। इसको आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए paper hacker dot in website पर जाना होगा और वहां आप जिस क्लास से हैं, बीए 2nd semester से हैं, बीएससी 2nd semester है या बीकॉम 2nd semester है, उसमें आप जाकर नोट्स को देख सकते हैं और आपको जो जरूरत है उस नोट्स को डाउनलोड कर पाएंगे। ठीक है, आगे ऊपर नीचे करके आप देख लेना। यहाँ है लास्ट क्वेश्चन है, वो बोल रहा है कौन सा प्राकृतिक रेशु नहीं, मतलब प्राकृतिक तंतु कह सकते हैं या फिर कृमिक, एक एक होता है प्राकृतिक रेशु, ऊपर मैंने बता चुका हूं। अब ये आ गया हमारा कृत्रिम रेशु या तंतु, रेशा तंतु रेशु कुछ भी कह सकते हैं, तो वो होता है लिलिन। लिलिन एक क्या है? कृत्रिम तंतु होता है या फिर रेशा होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी को हम लॉक करेंगे।
वहीं एक क्वेश्चन हम कुछ क्वेश्चन जो महत्वपूर्ण है हम तीसरे यूनिट के भी देख लेते हैं ताकि कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। यहाँ बोला गया है जो प्राकृतिक रेशे होते हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चन बनेंगे, जैसे हम जनप जनप एक होता है, प्राकृतिक जन्म रेशा होता है, उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे वो यूनिट हम लोग देखेंगे पार्ट टू के अंदर, ठीक है। पार्ट टू में देखेंगे हम लोग, पार्ट टू में, और इसको हम छोटी छोटे वीडियो में डिवाइड करेंगे ताकि इन क्वेश्चनों को आप अपने बुक में नोट्स में उतार लें और अच्छी तरीके से इन क्वेश्चनों को पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। या फिर इन वीडियो को देखकर आप पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं paper hacker dot in website पर जाकर। Thank you.